डिक्टेशन स्टार्ट हो गई तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। निगराकार की ओर से यह आपराधिक निगरानी अधीनस्थ न्यायालय न्यायिक मजिस्ट्रेट जयपुर जिला जयपुर द्वारा उनके न्यायालय में लंबित आपराधिक प्रकरण संख्या एक सौ छियानवे ओब्लिक दो हज़ार दस जितेंद्र कुमार बनाम बेबल खां में पारित आदेश दिनांक बारह दस दो हज़ार ग्यारह के विरुद्ध प्रस्तुत की गई है, जिसके द्वारा उन्होंने अभियुक्त की ओर से परिवादी द्वारा प्रस्तुत शपथ पत्र अपूर्ण होने के कारण साक्ष्य में अग्राह्य होने बाबत धारा दो सौ सत्तानवे दो दंड प्रक्रिया संहिता के तहत प्रस्तुत प्रार्थना पत्र खारिज किया है। विराम। संक्षिप्त में सुसंगत तथ्य इस प्रकार है कि गैर निगरानीकार द्वारा निगराकार के विरुद्ध अधीनस्थ न्यायालय के समक्ष धारा एक सौ अड़तीस परकाम्य लिखत अधिनियम के तहत एक परिवाद प्रस्तुत किया गया, जिस पर अधीनस्थ न्यायालय द्वारा निगराकार के विरुद्ध उक्त अपराध का प्रसंज्ञान लेते हुए विचारण के दौरान आरोप सारांश सुनाया गया एवं तत्पश्चात दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार ग्यारह को परिवादी द्वारा साक्ष्य में अपना शपथ पत्र प्रस्तुत किया गया, जिसके संबंध में निगराकार की ओर से साक्ष्य का शपथ पत्र अपूर्ण होना बताते हुए धारा दो सौ सत्तानवे दो दंड प्रक्रिया संहिता के तहत एक प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर शपथ पत्र के आधार पर परिवादी का परिवाद खारिज करने का निवेदन किया गया। विराम। विद्वान अधीनस्थ न्यायालय द्वारा उक्त प्रार्थना पत्र पर उभय पक्ष की बहस सुनकर आदेश दिनांक बारह दस दो हज़ार ग्यारह द्वारा निगराकार का उक्त प्रार्थना पत्र खारिज किया विराम। उक्त आदेश से व्यथित होकर अभियुक्त की ओर से यह निगरानी याचिका प्रस्तुत की गई है विराम। उभय पक्ष की बहस श्रवण की गई तथा पत्रावली का अवलोकन किया गया विराम। विद्वान अधिवक्ता निगराकार का तर्क है कि अधीनस्थ न्यायालय में निगराकार द्वारा एक प्रार्थना पत्र पेश किया गया था, जिसमें उल्लेख किया गया है कि परिवादी ने साक्ष्य में जो शपथ पत्र पेश किया है वह विधि अनुरूप नहीं है, क्योंकि शपथ पत्र का जो सत्यापन किया गया है उसमें दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ सत्तानवे के प्रावधानों के अनुसार उसके सत्यापन में स्वयं की जानकारी के तथ्य तथा जिनके सत्य होने का विश्वास करता है उनका उल्लेख एवं उनके आधारों का स्पष्ट कथन करते हुए सत्यापन करेगा विराम। यह दोनों सत्यापन अलग अलग होने चाहिए विराम। जबकि परिवादी ने सभी सत्यापन एक साथ किए हैं जो विधि अनुरूप नहीं है विराम। अधीनस्थ न्यायालय ने इस तथ्य को नज़रअंदाज करते हुए निगराकार का प्रार्थना पत्र खारिज किया है विराम। अतः अधीनस्थ न्यायालय का आदेश निरस्त किया जावे विराम। विद्वान अधिवक्ता निगराकार ने अपने तर्क समर्थन में निम्नलिखित न्यायिक दृष्टांत पेश किए हैं विराम। अधीनस्थ न्यायालय की पत्रावली के अवलोकन से प्रकट होता है कि इस प्रकरण में निगराकार द्वारा एक प्रार्थना पत्र दिनांक बारह दस दो हज़ार ग्यारह को इस आशय का पेश किया गया कि परिवादी ने दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार ग्यारह को जो शपथ पत्र पेश किया है वह दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ सत्तानवे।
दो के प्रावधानों के अनुरूप नहीं है। विराम परिवादी द्वारा दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार ग्यारह को पेश किए गए शपथ पत्र के अवलोकन से यह प्रकट होता है कि उसके द्वारा शपथ पत्र का जो सत्यापन किया गया है उसमें मद संख्या एक लगायत चार में वर्णित साक्ष्य शपथ पत्र मेरी जानकारी के अनुसार सही व सत्य होने का उल्लेख किया है। विराम दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ सत्तानवे दो के प्रावधानों के अनुसार शपथ पत्र के ऐसे तथ्य जिन्हें साक्षी स्वयं अपनी जानकारी से साबित करने के लिए समर्थ हैं तथा ऐसे तथ्य जिनके सत्य होने का विश्वास करने के लिए उसके पास उचित आधार है, उनका कथन अलग-अलग होगा तथा विश्वास के आधारों की दशा में साक्षी ऐसे विश्वास के आधारों का स्पष्ट कथन करेगा। विराम समाप्त।